हेलो, मैं अरुण तिवारी आप सभी लोगों का Exam COACH के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप अपने घरों में स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बैठ के पढ़ाई कर रहे होंगे। देखिए, UPPSC ने अपना नोटिफिकेशन इशू कर दिया है, फॉर्म भी डाले जा चुके हैं और संभावित है कि आर ओ आर ओ के एग्जाम भी आपसे होने वाले हैं अक्टूबर नवंबर के आसपास। और यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करना आप बिल्कुल जारी रखिए, लेकिन तैयारी करना जारी रखने से बेहतर है कि आप गुणवत्तापूर्ण तैयारी करिए, क्वालिटी एजुकेशन करिए। आपको किसी विषय में उन्हीं जगहों पर पहुंचना चाहिए जहां पर डिमांड होती है। आप यूट्यूब के दुनिया में देखेंगे बहुत से शिक्षक होते हैं जो अनावश्यक बातों को आपको बताते हैं प्रभाव बता बढ़ाने के लिए। और जो स्टेट सर्विसेज होती हैं वो उस प्रकार के विषय आपसे नहीं पूछती हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा तथ्यों की ज़रूरत होती है। वो आपसे कहीं ना कहीं कंसेप्ट से जुड़े हुए तथ्यों को पूछती हैं। हम लोगों ने इतिहास में एक सीरीज़ का निर्माण किया था, उसका नाम है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। और हम लोगों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के ऊपर मात्र कुछ ही पुस्तकों को देखा हुआ था, मात्र कुछ ही घटनाओं को देखा हुआ था। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का राजनीतिक कारण क्या था ये भी हमने आपको बताने की कोशिश की थी और पॉइंट्स को मैंने आपको लिखवा भी दिया था। आज हम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के उन आर्थिक कारणों की समीक्षा करेंगे जिससे लोगों के मन में अंग्रेजों के खिलाफ एक आक्रोश उत्पन्न हुआ और इस आक्रोश ने कहीं ना कहीं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जन्म दे दिया। तो आप मेरे साथ हेडिंग डालिएगा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आर्थिक कारण, economical cause of revolt of 1857। तो जो भी आर ओ आर ओ की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, वो चीज़ों को लिखिए थोड़ा सा। तो यह है आपका आर्थिक कारण, इकोनॉमिकल कॉज। और ये आर्थिक कारण काहे का है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था कि अठारह सौ सत्तावन का उत्पन्न हुआ और इस विद्रोह का जन्म कहीं ना कहीं सैनिकों के द्वारा दिया गया था। अगर सैनिक न होते तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत भी न होती, लेकिन सिर्फ सैनिकों की वजह से ही अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का विस्तार भारत के अलग-अलग भागों में नहीं हो पाया, बल्कि भारत की अपनी जो सामान्य जनता है उन लोगों ने भी इसमें सहयोग किया और इस विद्रोह का विस्तार भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में हो पाया। तो विद्रोह क्यों हुआ, इसको हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में देखा था कि विद्रोह दो कारणों से हुआ था। एक को कहेंगे आधारभूत कारण। आधारभूत कारण का मतलब ये हो गया कि सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध के पश्चात और अठारह सौ सत्तावन के बीच इन लगातार सौ, सौ वर्षों में अंग्रेजों ने किस प्रकार भारत की जनता को शोषित किया, इसी से भारत की जनता संगठित हो गई और विद्रोह करने के लिए तैयार हो गई। तो उसी में से एक कारण हमने देखा था राजनीतिक कारण, अब दूसरा कारण देखेंगे आर्थिक कारण। तो देखिए अब हमको पॉइंट्स निकालने हैं और पॉइंट्स ये हो गया कि आर्थिक कारण क्या है और आर्थिक कारण से कौन-कौन सा समाज का वो वर्ग था जो प्रभावित हुआ था।
तो देखिएगा, पहले आर्थिक कारणों से प्रभावित कौन हुआ था? आर्थिक कारणों से कौन प्रभावित होगा? आर्थिक कारणों से प्रभावित होगा थोड़ा बहुत कृषक, क्योंकि उस समय का जो समाज है वह कृषि प्रधान समाज था। तो आर्थिक कारणों से प्रभावित हुआ भारत का ये सामान्य कृषक। कैसे प्रभावित होगा ये हमको भी जानना है। दूसरा, आर्थिक कारणों से प्रभावित हुआ भारत का वो मजदूर वर्ग या भारत का वो उद्योगपति वर्ग जिन्होंने कहीं ना कहीं भारत में अपने उद्योग लगाए थे और अंग्रेजों की नीतियों की वजह से उनके उद्योगों का विनाश हो गया। तो ये है आपका उद्योगपति। और उद्योगपति करने के साथ साथ आप मान सकते हैं कि समाज का वो वर्ग जिन्होंने कहीं ना कहीं कुछ उत्पादन करने की कोशिश की है, यानी कि ये जो उत्पादक वर्ग है समाज का, ये भी प्रभावित हुआ होगा। और आर्थिक कारणों से एक और लोग प्रभावित हो गए और इनका नाम है व्यापारी, ट्रेडर्स। तो पहले जानना है कि अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों ने भारतीय समाज के कितने लोगों को प्रभावित किया। तो अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों की वजह से भारतीय समाज का तीन वर्ग प्रभावित हुआ। एक कृषक, कैसे प्रभावित हुआ अभी हम समझेंगे। कृषक क्यों प्रभावित हुआ? क्योंकि कृषि उस समय का सबसे बहुत, सबसे महत्वपूर्ण पेशा थी और यदि अंग्रेज कृषि में किसी प्रकार का परिवर्तन करेंगे तो कृषक प्रभावित हो जाएगा और नकारात्मक रूप से प्रभावित हो जाएगा। दूसरा उद्योगपति, ये भी प्रभावित हो जाएगा और जो लोग इस कृषि उत्पाद का या औद्योगिक वस्तुओं का व्यापार करते हैं वो भी अंग्रेजों की नीतियों से प्रभावित होंगे। तो अब हमको जानना है कि अंग्रेजों ने ऐसा क्या कर दिया कि या तो कृषक, या तो उद्योगपति और या तो व्यापारी प्रभावित हैं। तो यहाँ पर देखेंगे अंग्रेजों की वो नीतियाँ, पॉलिसी ऑफ ब्रिटिशर्स, और काहे की नीतियाँ, वो आर्थिक नीतियाँ जिनके आधार पर कृषक, उद्योगपति और व्यापारी प्रभावित हो रहे हैं। तो देखिएगा, पहले मैं ग्राफ बना लें फिर इसको डिटेल में समझेंगे। इन नीतियों में कृषकों को प्रभावित किया था अंग्रेजों की भू राजस्व नीति, लैंड रेवेन्यू सिस्टम। अंग्रेजों ने तीन प्रकार की राजस्व नीति को लेकर आए हैं, अब इनके बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। इनकी वजह से प्रभावित कौन है आपका? कृषक। उद्योगपति क्यों प्रभावित है? तो उद्योगपति प्रभावित है अंग्रेजों की मुक्त व्यापार की नीति से। मुक्त व्यापार की नीति, पॉलिसी ऑफ फ्री ट्रेड से। और व्यापारी क्यों प्रभावित है? तो व्यापारी प्रभावित है अंग्रेजों की कर नीति से, the tax policy of Britishers.
तो ध्यान रखिएगा, state services, R O R O ये डिमांड करते हैं विषय के समझ के लिए। हम अभी कुछ समझने वाले हैं। आर्थिक कारण, ये एक मूलभूत कारण है अठारह के विद्रोह का। आर्थिक कारणों की वजह से कौन परेशान है? तीन लोग परेशान हैं। उस समय का कृषक भी परेशान है, उस समय का उद्योगपति भी परेशान है और उस समय का व्यापारी भी परेशान है। कृषक क्यों परेशान है? कृषक परेशान है अंग्रेजों की भू राजस्व नीति की वजह से। यह उद्योगपति क्यों परेशान है? वह परेशान है अंग्रेजों की मुक्त व्यापार की नीति की वजह से। और फिर व्यापारी क्यों परेशान है? तो व्यापारी परेशान है अंग्रेजों की टैक्स पॉलिसी की वजह से। और इन्हीं तीनों को हमको करना है एक्सप्लेन। तो देखिएगा, अंग्रेजों की भू राजस्व नीतियाँ, पहला डालिए अंग्रेजों की भू राजस्व नीति, ये फर्स्ट हेडिंग आप डालेंगे, land revenue system of Britishers. अब देखिए मैं आपको एक इमेज दिखाता हूँ और इमेज कुछ इस प्रकार का है। यह है भारत, और भारत में आने के पश्चात अंग्रेजों ने तीन प्रकार के भू राजस्व नीति को लागू किया था। और ये जो तीन प्रकार की भू राजस्व नीति है, एक को कहते हैं परमानेंट या अस्थायी नीति, दूसरे को कहते हैं रैयत बाड़ी और तीसरे को कहते हैं महालबाड़ी की व्यवस्था। अंग्रेजों ने भारत में आते ही भारत के लोगों से कर वसूलने के लिए तीन अलग अलग प्रकार के भू राजस्व नीति को लागू किया था। एक को कहते हैं जमींदारी व्यवस्था, दूसरे को कहते हैं महालबाड़ी व्यवस्था और तीसरे को कहते हैं रैयतबाड़ी व्यवस्था। इस टॉपिक को जब भी समय आएगा हम डिटेल में पढ़ेंगे, बस यहाँ पर एज ए रेफरेंस के रूप में हमको यूज करना है। अब देखिए, यह है अंग्रेजों की राजस्व नीति और कितने प्रकार की है। एक को कहेंगे जमींदारी व्यवस्था, दूसरे को हम कहने वाले हैं माहलबाड़ी व्यवस्था और तीसरे को हम कहने वाले हैं रैयतबाड़ी व्यवस्था। और इन व्यवस्थाओं से एक वर्ग परेशान है, उसका नाम है कृषक। देखिएगा, अंग्रेजों ने जब भारत के अलग अलग हिस्सों में इन तीन प्रकार के कृषि कानूनों को लागू किया तो इन कृषि कानूनों में दो प्रकार की समस्याएं हैं। और दो प्रकार की समस्या ये है, देखिए, एक तो अंग्रेजों ने भारतीय कृषकों से कहा कि आप जो भी कर देंगे वह कर अनाज के रूप में नहीं देंगे, वह कर आप देंगे नकद रूप में, कैश फॉर्म में। अब पहले क्या हो रहा है, अंग्रेजों के आने से पहले तो भी अंग्रेजों अंग्रेजों के आने से पहले भारतीय कृषक कहीं ना कहीं अपने राजाओं को कर दिया करते थे, लेकिन अपने राजाओं को जो कर दिया करते थे वो उपज के रूप में दिया करते थे। आज मेरे पास मटर उपज है तो मटर लेकर जाइए, मेरे पास गेहूं है गेहूं लेकर जाइए, मेरे पास चावल है, चावल लेकर जाइए, जो आप टैक्स लगाएंगे हम आपको बोरी में कस के दे देंगे, आपके लोग आए लेकर चले जाएं। इसमें किसानों को कुछ दिमाग नहीं लगाना पड़ता था। लेकिन अब क्या है, अब अंग्रेजों ने कहा कि हमको चावल नहीं चाहिए, चावल तुम उगाओ, इतना रुपया तुम्हारे ऊपर टैक्स है, इस चावल को लेकर जाओ बेचो, और बेचने के पश्चात जो पैसे बचते हैं तुम्हारे पास, उस पैसे को हमको कैश फॉर्म में दो। तो अंग्रेजों ने लागू किया नगद कर व्यवस्था, और नगद कर व्यवस्था का दुष्परिणाम ये निकला कि भारतीय कृषक कम दाम में अपने सामानों को बेचता है। जैसे मान लीजिए आज गेहूं की फसल कटी, और जब गेहूं की फसल कटी तो मैं गेहूं को बाजार में बेचने के लिए गया। अभी जब गेहूं की ताज़ा फसल कटेगी तो मैं ताज़ा ताज़ा बाजार में जाऊंगा तो उस फसल की कीमत बड़ी ही कम लगेगी, बहुत कम कीमत पर हमारी फसल को खरीदा जाएगा। और हमारे ऊपर जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा है, पैसे हमने लगाए बहुत ज़्यादा है, लेकिन अभी सब लोग गेहूं बेच रहे हैं, इसलिए गेहूं का कीमत काफ़ी कम मिलेगा मुझे, तो कम प्रॉफिट मिलेगा। और जब कम प्रॉफिट मिलेगा और अगर ठीक से प्रॉफिट नहीं मिला तो हमारे पास पैसे की कमी हो जाएगी, और पैसे की कमी हो जाने के बाद से हम टैक्स कैसे देंगे, तो टैक्स देने के लिए हम पैसे किसी न किसी से उधार लेंगे, और हम लोगों ने पैसे उधार लेने स्टार्ट कर दीजिए। जो मनी लैंडर्स थे, मनी लैंडर्स, उन मनी लैंडर से हमने पैसे जो है उधार लेने प्रारंभ कर दिए। तो अंग्रेजों की कर व्यवस्था का परिणाम ये निकला कि जब उन्होंने नगद कर वसूलने की नीति लागू किया तो इससे भारतीय किसान कहीं ना कहीं मनी लैंडर्स यानी कि जो पैसा उधार देते हैं उनके चक्कर में फंस गए, और उसकी वजह से उनकी ज़मीन गिरवी रखने होने लगी। और जब ज़मीन गिरवी होने लगी तो यह कृषक वह अंग्रेजों से क्या हो गया, नाराज हो गया। तो पहला पॉइंट हमने क्या देखा था, नगद कैश के रूप में लेना रेवेन्यू। दूसरा, इस तीनों प्रकार के सिस्टम में जमींदारी हो, माहल हो या रैयतबारी सिस्टम हो, इसमें एक और प्रकार की दिक्कत है। दिक्कत ये है कि नगद कर लेने के लिए यह जरूरी है कि आप नकदी फसल बोएं। नकदी फसल, कैश क्रॉप। अंग्रेज मजबूर करते थे भारतीयों को कि अगर आपके ऊपर तीनों प्रकार की भूमि व्यवस्था लागू की गई है तो आप परंपरागत अनाजों की जगह पर ऐसे अनाज बेचिए, ऐसे अनाज बोइए जो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा देते हों। अब मान लीजिए मैं कोदो बोऊं, मड़िया बोऊं, इसको बाजार में बेचूं तो क्या मैं कमाऊंगा? तो अंग्रेजों ने कहा कि तुम ज़्यादा कमाओ, ज़्यादा कमाओगे ज़्यादा टैक्स दोगे। तो क्या बो, तो तुम गन्ना बो, क्या बो तो तुम मक्का बो।
तो इस प्रकार के फसलों को जो कि नगद प्रकार के होते हैं, अंग्रेजों ने उनको बोने के लिए विवश किया। और जब नकदी फसल बोने के लिए विवश किया तो कुछ समय तक तो नकदी फसल ठीक होता है, लेकिन मान लीजिए अकाल आ गया तो हमने पैसे निवेश किए हैं, हमने गन्ने की पूरी खेती की, हमने गन्ने खरीदे, उसके लिए खाद लगाया, उसकी पंप सेट से पानी दिया, और अगर अकाल आ गया तो तो अकाल आ गया तो अंग्रेज कर माफ़ नहीं करता था। तो फिर हम कहाँ पे पहुँच गए? फिर से हम अंग्रेजों का टैक्स देने के लिए लैंड होल्डर या मनी लैंड होल्डर्स के पास पहुँच गए। और दूसरा, इस नकदी फसलों की वजह से अकाल आ गया तो हम गन्ना थोड़ी खाएंगे। हमने गेहूं बो रखा था पहले, तो गेहूं का कुछ हिस्सा तो बचता था, यहाँ पर तो हमने गन्ना बो रखा है। तो जब गन्ना बो रखा है तो अगर गन्ना सूख गया तो हम खाएंगे क्या? और भारत की जनता का बहुत बड़ा हिस्सा भुखमरी की वजह से मरने लगा। और देखिए यहाँ पर आपको दिखाई देगा इस लैंड रेवेन्यू सिस्टम का नतीजा, ये भारत सरकार का अपना इमेज है। भारत सरकार ने खुद दिखाया था कि पूरी की पूरी खेत बर्बाद हो गई थी आपके लैंड रेवेन्यू सिस्टम से, और इसका जो सबसे बड़ा परिणाम निकला वो अकाल निकला। और जब अकाल यानी कि फेमाइन आने लगा तो फिर यही भारत के कृषक अंग्रेजों के खिलाफ हो गए। तो देखिएगा, अंग्रेजों की आर्थिक नीतियों से कौन परेशान है? कृषक। कृषक क्यों परेशान है? कृषक इसलिए परेशान है क्योंकि अंग्रेजों ने अपनी जो भू राजस्व नीति को लागू किया था, वह भू राजस्व नीति दो प्रकार से दोषी है। एक तो इसमें आपको नगद फसल बोने के लिए विवश किया जा रहा है, और यदि किसी प्रकार की अकाल की कंडीशन उत्पन्न हो रही है तो किसानों के पास खाने के लिए एक पैसा भी नहीं बचता है। और जब किसानों के लिए खाने के पास एक पैसा भी नहीं बचता है तो किसान इस महामारी और अकाल का शिकार हो जाते हैं। और जब महामारी अकाल का शिकार हो जाएंगे तो किसान किसको कोसेंगे? किसान कोसेंगे अंग्रेजों को। जब भी उनको मौका मिलेगा कि कोई अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करे तो सबसे पहले उनका साथ देने के लिए कौन आ जाएगा? कृषक आ जाएंगे। यही वजह है कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ तो इस विद्रोह में जो बढ़ चढ़कर लोगों ने हिस्सा लिया वो कृषकों ने हिस्सा लिया। इसीलिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो प्रतीक बनाया गया है वह रोटी भी बनाया गया, कमल भी बनाया गया है। और रोटी किसका प्रतीक होता है? किसानों का प्रतीक होता है। तो आर्थिक कारण में पहला कारण क्या था? कौन परेशान था? कृषक। क्यों परेशान है? अंग्रेजों की भू राजस्व नीति की वजह से। भू राजस्व नीति में क्या दिक्कत है? दो प्रकार की दिक्कत है। एक तो नगद के रूप में कर ले रहे हैं और दूसरा फसल उत्पादन करने के लिए, नकदी फसलों को उत्पादन करने के लिए बाध्य कर रहे हैं। हो गया। नेक्स्ट पॉइंट। अब अंग्रेजों की भू राजस्व नीति से एक और वर्ग परेशान है जिसका नाम है उद्योगपति। उद्योगपति क्यों परेशान है, क्यों विद्रोह करने के लिए तैयार है, उसको समझिए, देखिए, उसको समझिए और देखिए। बढ़ते हुए समय के साथ आप एक पढ़ेंगे 1813 का चार्टर अधिनियम। 1813 का चार्टर अधिनियम।
और इस अधिनियम के माध्यम से भारत में खोल दिया गया मुक्त व्यापार, मुक्त व्यापार की नीति। जितने भी आर ओ, पी सी एस ये लोग हैं उसको याद करेंगे। इंडिया में फ्री ट्रेड पॉलिसी कब लॉन्च की गई? 1813 के चार्टर के माध्यम से। फ्री ट्रेड पॉलिसी मतलब क्या होता है इसका? मतलब ये है कि 1813 में यह कहा गया कि केवल चाय और चीन को छोड़कर, केवल चाय और चीन को छोड़कर भारत के साथ जो भी व्यापार होगा उस व्यापार में यूरोप की अन्य कंपनियां भी या ब्रिटेन की अन्य कंपनियां भी आएंगी। ध्यान रखिएगा, पहले क्या हो रहा था कि जब हमारे पास ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई तो चार्टर दिया गया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी ही ब्रिटेन की एकमात्र कंपनी होगी जो भारत के लोगों के साथ व्यापार करेगी। लेकिन 1813 के चार्टर के माध्यम से यह पॉलिसी लागू कर दिया गया कि अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी मात्र दो चीज़ों का ही व्यापार करेगी, एक का नाम होगा चाय और दूसरे का नाम होगा चीन। यानी कि चीन देश के साथ केवल व्यापार कौन करेगा? East India company. इंडिया से चाय खरीदेगा बेचेगा कौन? East India company. इन दोनों चीज़ों को छोड़कर भारत के साथ जो भी व्यापार होगा उस व्यापार में ब्रिटेन की जितने भी कंपनियां हैं वह ब्रिटेन की अन्य कंपनियां भी भागीदार बनेंगी, अन्य कंपनियां भी शामिल होंगी। इसी को कहते हैं मुक्त व्यापार की नीति। अब ब्रिटेन में हो चुका है औद्योगिक क्रांति, बड़ी-बड़ी मशीनों से, फैक्ट्रियों से सामान बन रहा है और वो बनता हुआ सामान भारत में भेजा गया। पहले भारत में सामान बेचती थी केवल ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, अब तो ब्रिटेन की सब कंपनियां भारत में सामान बेचने के लिए तैयार हो गई हैं। और जो ही ब्रिटेन की सब कंपनियां भारत में सामान बेचने के लिए तैयार हो जाएंगी तो इनके द्वारा बनाया गया सामान, कपड़े, अन्य सामान सस्ते हुआ करते थे, क्योंकि ब्रिटेन में क्या शुरू हो गया था? औद्योगिक क्रांति। और औद्योगिक क्रांति कहाँ होती है? जहाँ पर बड़े-बड़े मशीन लगे होते हैं, और जब बड़े-बड़े मशीन में किसी चीज़ों का उत्पादन करेंगे तो चीज़ें सस्ती हो जाएंगी, और जो ही वो सस्ती चीज़ें हो गई तो भारत का जो उद्योगपति था वो उद्योगपति उन सस्ती चीज़ों के सामने टिक नहीं पाया, और जब सस्ती चीज़ों के सामने टिक नहीं पाया तो भारत का ये उद्योगपति क्या हो गया? बर्बाद हो गया। और जो ही भारत का उद्योगपति बर्बाद होने लगा तो ये मौके की तलाश करने लगा कि वो कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो इसको सहयोग दे ताकि वह अंग्रेजों का, अंग्रेजों के साथ विद्रोह कर सके। तभी सैनिकों ने इसका साथ दिया और फिर इन लोगों ने अंग्रेजों के साथ विद्रोह कर दिया। तो कृषक भू राजस्व व्यवस्था की वजह से।
यहाँ पर उद्योगपति 1813 के चार्टर अधिनियम के माध्यम से दो लोग समझ लिए। अब तीसरा देखिएगा, तीसरा हमने देखा था व्यापारी। अब यहाँ पर कुछ लोग हैं भारत के व्यापारी, और भारत के व्यापारी भी तबाह हो गए हैं अंग्रेजों की नीतियों की वजह से। व्यापारी को क्या चाहिए? व्यापारी को चाहिए कि जो सामान खरीद रहा है उस सामान पर अगर टैक्स बहुत कम लगा दिया जाए तो उसको बड़ा लाभ हो जाएगा। अब मान लीजिए कि हम डिजिटल बोर्ड खरीद रहे हैं, दो लाख रुपए प्राइस है और सरकार ने कहा कि ट्वेंटी परसेंट आपको टैक्स देना पड़ेगा, तो प्राइस कितना हो गया? दो लाख चालीस हज़ार रुपये। यदि सरकार ने कह दिया कि आप डिजिटल बोर्ड का उतना ही प्राइस दीजिए, कोई टैक्स ना दीजिए, तो हमको कितना फ़ायदा हो गया? चालीस हज़ार रुपये का फ़ायदा हुआ कि नहीं? तो व्यापारी क्या चाहता है? कम से कम टैक्स देना पड़े। लेकिन भारत में अंग्रेजों ने क्या किया, जानबूझकर हमारे टैक्स पॉलिसी को बदल दिया। ये है हमारा देश भारत और ये है एक देश, उसका नाम है ब्रिटेन। अगर ब्रिटेन से भारत की तरफ कोई वस्तुएं आ रही हैं, तो ब्रिटेन से अगर भारत की तरफ कोई वस्तु आ रही है तो ब्रिटेन के लोग जो टैक्स लगाते थे वो टैक्स कम रखते थे। मान लीजिए सौ रुपये का सामान था, इंडिया आ रहा है, तो हमने उस पर पाँच प्रतिशत का टैक्स इम्पोज किया, तो दाम कितना हो गया? एक सौ पाँच रुपये का। ये कहानी कब है? जब ब्रिटेन से वस्तु भारत की तरफ आ रही है तो टैक्स नीचे मैंने एरो लगा रखा है, टैक्स क्या है हमारा? कम है। लेकिन इसके विपरीत अगर ऐसा हो जाए, और ऐसा क्या हो जाए, अगर भारत अपना बना बनाया सामान ब्रिटेन को भेज रहा है तो ब्रिटेन की सरकार क्या करती थी, वो टैक्स को बढ़ा देती थी, बहुत ज़्यादा टैक्स कर दे रही है। जैसे मान लीजिए हमने, भारत के लोग हैं, हमने सौ रुपये में कोई सामान बनाया और सामान बनाकर हम ब्रिटेन में बेचना चाहते हैं। अब ये सामान जो ही भारत के बाउंड्री से निकला, ब्रिटेन ने हमारे ऊपर टैक्स लगा दिया चार सौ प्रतिशत का। अब चीज़ें कितनी की हो जाएंगी? अब चीज़ें हो जाएंगी पाँच सौ रुपये की। उन्होंने सामान भारत के पास भेजा तो टैक्स कितना लगा है? हमने लगाया मात्र पाँच प्रतिशत। लेकिन जब हमने उनके पास भेजा तो उन्होंने टैक्स कितना लगाया? चार सौ प्रतिशत। क्या ब्रिटेन के लोग हमारी सामान खरीदेंगे? नहीं खरीदेंगे। इससे भारत का जो व्यापारी था वह अंग्रेजों से नाराज हो गया और अंग्रेजों से नाराज होने के पश्चात वह विद्रोह करने की ताक में बैठ गया। तो आप समझ पा रहे हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के लिए अंग्रेजों की आर्थिक नीतियां भी जिम्मेदार रही हैं। ये आर्थिक नीतियां तीन प्रकार की है। एक का नाम है लैंड रेवेन्यू सिस्टम, भू राजस्व व्यवस्था। दूसरे का नाम है मुक्त व्यापार की नीति और तीसरे का नाम है अंग्रेजों की कर व्यवस्था। इसे समाज का तीन वर्ग परेशान था, कृषक, भारतीय उद्योगपति और भारतीय व्यापारी। और ये मौके की तलाश करने लगा कि कोई उसका साथ दे ताकि वह अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर सके।
तो ये है अठारह के विद्रोह का आर्थिक कारण। उम्मीद है चीज़ें आपके समझ में आई होंगी। मैं फिर कह रहा हूँ कि हम लोग वही पढ़ाई कर रहे हैं जो आपके लिए उपयोगी होगा, स्टेट सर्विसेज के लिए, आर ओ आर ओ के लिए। आप प्रॉपर नोट्स बनाइएगा, उन सब चीज़ों से भटकिए जो आपको मार्केट में फैंसी तरीके से दिखाई जा रही हैं। अगर कुछ विचार अच्छा लगे तो आप नीचे कमेंट जरूर करिएगा और आपके सुझाव का हम स्वागत करते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।